अलो प्रेंड्स आज आपका फिर से एक बर स्वागत है फिजर की सॉलेशन के प्री टुटॉरियल के अंदर आज का हमारा टॉपिक है प्रेंट वैल्यू यानि डिस्काउंट वैल्यू चलिए जानते हैं कैसे मान लीजिए आपको एक बाइक खरीदनी है और उसकी कीमत मार्केट में 60,000 है और कोई डिलर आपको वही बाइक डिस्काउंट रेट में दे रहा है और वह भी इंस्टॉल्म तो यहां पर मैंने पहले सही एक शीट बना रखी है जिसके बीच में मनने मंतली इंस्टॉल्मेंट यानि के PMT रेट रेट अफ परसंटेज और नमबर अफ पीरियड्स यहां पर अल्रड़ी मैंने डाला हूँ यानि के टू यर्स यानि के 24 मंत यानि 2 सालों के लिए हमने यह देखना के present value क्या होगी 60,000 की अगर हम मंतली इंस्टॉल्मेंट पे करते 2500 की तो हमें हर मत अगर 2500 दे रही है तो दो सालों में 24 महिनों के लिए हमें 60,000 देना पड़ता लेकिन अगर हमें वही चीज़ डिसकांटेट में मिल रही है तो हम यह देखते है कि वह हमें कितने की पड़ेगी तो चलिए इसके लिए हम यूज करते हैं present value का function मैंने यहाँ पर formula start किया equal to pv ठीक है और tab का button press करने से bracket start हो जाएगी rate हमारे पास यहाँ पर मैंने पहले से set किया हमने click किया rate वाले cell पर क्योंकि हम monthly निकालना चाहती है इसलिए हम इसे divide by 12 करणा अगर आप yearly न 24 months या फिर आप 2 multiply by 12 कर सकते हो अगर yearly होता है फिर आपको 12 से multiply करने की जरूरत ना बढ़ती PMT यानि के monthly आपके installment कितनी होगी तो मैंने यहाँ पे 2500 दे दिया है यानि के seat and cell के अंदर है वो यहाँ पे अलरड़ी टाइप हो चुका है नेक्सिस में हमारे से पूछ रहा है FB यानि के future value और type payment और future value इन दोनों में से आपने कोई भी एक value यहाँ पर देनी है तो मैंने PMT दे दे तो FB मुझे देनी की ज़रूरत भी है इसलिए मैं इसे 0 कर देता हूँ यहाँ पर और यहाँ पे type होता है अगर आपकी monthly installment month के start में जा रही है तो one type करोगी और अगर end में जा रही है तो zero अगर आप इन zero को यहाँ पर ना भी डालो तो भी यह formula apply हो सकता है जैसे मैंने यहाँ पर इन दोनों zero को हटा दिया और bracket को close कर दिया और enter press किया तो हमारे पास हमारा answer show हो जाएगा यानि कि जिस buy के हम 60,000 पे कर रहे थे उसके हमें सिरफ 56,984.75 पे से ही पे क 30,000 पे करना चाहते थे तो आज हमने देखा present value next tutorial में हम देखेंगे future value को तो आज के लिए सिर्फ इतना ही बाई बाई